We're going across now to the Delhi Chief Minister Arvind Kejriwal. This is an election that is being watched nationally and it can have national impacts. Arvind, your first reaction to what you have seen today.
Uh, मैं Bihar की जनता को बहुत बहुत बधाई भी देता हूं और मैं उनका शुक्रिया भी अदा करता हूं, क्योंकि जो कुछ ये हुआ आज Bihar का जो मैंडेट आया ये बहुत बहुत ज़रूरी था। जिस तरह से भारतीय जनता पार्टी और RSS ने मिलके और उनके लोगों ने मिलके पूरे देश में एक नफ़रत की राजनीति पैदा कर दी थी, नफ़रत का माहौल पैदा कर दिया था और सारा देश उसको थू थू कर रहा था। शाहरुख खान जैसे स्टार को कह रहे थे कि ये पाकिस्तान चले जाए, पाकिस्तान के एजेंट हैं, और जिस तरह से ये सब लोगों की बेइज्जती करना चालू कर दी थी इन लोगों ने, मुझे लगता है कि Bihar की जनता ने इनके मुंह पे tamacha मारा है और इस किस्म की राजनीति को tamacha मारा है और ये होना बहुत ज़रूरी था, ये बहुत अहम था। तो एक ये कि इस किस्म की दे, ये देश इस किस्म की राजनीति पसंद नहीं करता। इस देश के लोग प्यार और मोहब्बत की राजनीति चाहते हैं, शांति से जीना चाहते हैं, विकास चाहते हैं। लोग अपने बच्चों के लिए पेट पालना चाहते हैं, उनका अपने परिवार का पेट पालना चाहते हैं, शांति से जीना चाहते हैं, मार काट नहीं चाहते इस देश के लोग। और दूसरा इसका मैसेज आज ये गया है कि Narendra Modi ji प्रधानमंत्री जी के काम से और उनके वर्किंग स्टाइल से इस देश के लोग बहुत ज़्यादा नाराज़ हैं। अगर उन्होंने अप कुछ काम नहीं किया, जैसे पिछले डेढ़ साल में केंद्र सरकार ने कुछ भी काम नहीं किया, केवल विदेशी दौरों के अलावा, फॉरेन में घूमने के अलावा इस सरकार ने कोई काम नहीं किया। अगर इन्होंने काम नहीं किया और अपना वर्किंग स्टाइल नहीं बदला, जितना घमंड इस सरकार को हो गया है, अगर इन्होंने अपना वर्किंग स्टाइल नहीं बदला तो इस किस्म की हार BJP को जगह जगह देखने को मिलेगी।
जी अरविंद, आप, आपको लगता है कि इस verdict के बाद एक नेशनल पॉलिटिक्स का रीअलाइनमेंट होगा, उसमें नीतीश जी को कहा जाएगा that he should lead an anti-BJP coalition, क्योंकि आपने, ममता बनर्जी ने, कई और मुख्यमंत्रियों ने उनका समर्थन किया।
देखिए, मेरा कोई मकसद नहीं है, कोई पार्टी के खिलाफ नहीं हूँ मैं, कोई इंडिविजुअल के खिलाफ नहीं हूँ मैं, और इस टाइम मेरे मन में कोई इस किस्म का पॉलिटिकल अलायंस वगैरह कोई मैं नहीं सोच रहा। लेकिन मुद्दों की राजनीति है। जिस किस्म से प्रधानमंत्री जी ने Delhi के अंदर, Delhi में चुनी हुई सरकार थी, सत्तर में से सड़सठ सीट आई थी हम लोगों की, उसके बावजूद हमें काम नहीं करने दे रहे Delhi के अंदर, उसके बावजूद टांग अड़ा रहे हैं, रोज की रोज टांग अड़ा रहे हैं Delhi की सरकार के अंदर। अगर इन्होंने इस किस्म से मुख्यमंत्रियों को काम करना, काम करने नहीं दिया और टांग अड़ाते रहे अगर अलग अलग मुख्यमंत्रियों को, तो मुझे लगता है कि कई मुख्यमंत्री एक साथ आएंगे और इसके खिलाफत करेंगे। मुद्दों के ऊपर मुख्यमंत्री जरूर इकट्ठे होंगे, मुझे लगता है।
तो आप कह रहे हैं मुद्दों के ऊपर एक कोलिशन मुख्यमंत्रियों का बन सकता है।
बिल्कुल आना चाहिए, सबको साथ आना चाहिए। और वो कोशिश पिछले महीने हमने की थी जिसमें पाँच या छः मुख्यमंत्रियों ने डायरेक्टली और इनडायरेक्टली पार्टिसिपेट किया था। मुझे लगता है आने वाले समय में और भी ज़्यादा मुख्यमंत्रियों को एक साथ आना चाहिए, अगर केंद्र सरकार ने अपना रवैया नहीं बदला तो।
और इसमें ये जो मुख्यमंत्रियों की कोलिशन है, इसमें कोई भी पार्टी के मुख्यमंत्री शामिल हो सकते हैं कि उसमें BJP भी क्या वेलकम है?
हमने तो सारों को भेजा था इनविटेशन, इवन BJP वालों को भी इनविटेशन भेजा था। BJP के भी मुख्यमंत्री बहुत दुखी हैं केंद्र सरकार के रवैये से। और आज मैं आपकी जानकारी के लिए बता दूं, BJP के अंदर ज्यादा पटाखे फूट रहे हैं BJP की हार की वजह से। BJP के लोग भी अपने बहुत दुखी हैं। कई मंत्री कह रहे थे कि हार जाएं तो ज्यादा अच्छा है, गरूर हो गया बहुत ज्यादा, घमंड हो गया बहुत ज्यादा।
जी अच्छा, मुझे बताइए, आपने Delhi में भी देखा प्रधानमंत्री ने खुद ही कैंपेन लीड किया, अपने आप को कैंपेन का फेस बनाया, Bihar में भी उन्होंने ये किया। How do you see a prime minister who is also the chief campaigner of his party?
Actually प्रधानमंत्री जी और अमित शाह की जोड़ी ने BJP में बाकी सारे नेता खत्म कर दिए हैं। Number one, number two, number three, number four, number twenty तक और कोई है ही नहीं, तो फिर वही जाते हैं बस कैंपेनिंग करने के लिए, और कोई बचता ही नहीं है फिर उनके यहाँ।
BJP कहती है कि Arvind Kejriwal Lalu Prasad Yadav को कैसे सपोर्ट कर सकते हैं, करप्शन का, का एंटी करप्शन जो उनका बैकग्राउंड है।
वो तो कुछ भी कहेंगे, उनको कहने दीजिए BJP वाले, अब हारने के बाद उनको क्या कहने की जरूरत है।
आखिरी सवाल, आपने कहा कि इस बारी गंदी राजनीति हुई है BJP की तरफ से, आपको लगता है इस हार या जीत के बाद इस राजनीति में बदलाव आएगा? जो बीफ पॉलिटिक्स है, शाहरुख खान को टारगेट करने का मुद्दा, ये बढ़ेगा या कम होगा?
मुझे लगता है ये नहीं रुकी तो BJP खत्म हो जाएगी। आज BJP को कितनी 55 58 सीट्स आई है ना, ये भी नहीं मिलेंगी अगली बार इनको, कुछ भी नहीं मिलेगा इनको, सफाया हो जाएगा BJP का अगर उन्होंने आज के मैंडेट से और Delhi के मैंडेट से अगर उन्होंने सबक नहीं लिया तो। मतलब इतनी गंदी राजनीति खेली है BJP वालों ने इस चुनाव के दौरान, इतनी गंदी राजनीति खेली है, ना वो संविधान को मानते, ना वो वो किसी कानून को नहीं मानते, किसी संविधान को नहीं मानते, किसी चीज को नहीं मानते। एक्चुअली ये दो चीजें, एक तो ये उनकी मानसिकता दर्शाता है कि उन लोगों की क्या मानसिकता है जो इस किस्म का कैंपेन रन कर रहे थे।
जी जी चलें, Arvind Kejriwal, thank you so much. Delhi Chief Minister also with view on these elections.